कि देखिए बत्तु चले कच्छाड मैं अक्सराइज थिरे पॉंट थी कुछिन नुमर्टू गनमूल निकालना है फास कुछिन जो इसका बताया था गनमूल निकालना है जो भीन वाली संक्या है अब दस्मलो वाली संक्या है इसमें दूसरे के पांच पार्ट है पहला और प अगर हम द्यों निकालना है अगर मिंसका भंडू निकालन है तो देखे ऩह दस्मलो वाली संक्या में दस्मलो गाया इक वर फट्डूंड़ो घकर जर 국ah लोगा बढ़ यह ठीक उसके नीचे और उसके आगे में उतनी जीडों लगा दिए जाते हैं सबही को पता है एक ँक एक दो तीन जीरो लगा ठीक तो यह जो हो जाएगा हमारा कि कंडरूट घातीन एक सव पचीस बटा सव एक जार अब वैसे बन गया जैसे पहले कुशन है बिन बन गए उपर उपर का गनमुल निकाले नीचे नीचे का गनमुल ठीक तो एक सव पचीस के तो फेक्टर करी आप पांच गुणा 5 गुणा 5 5 ठीक है तो इसको एसे लिख लीजिएं हो 5 गुणा 5 गुणा 5 बटा एक हजार के कित्ने उपक नएane 10 का घंमुल या वका हो दस होता है ना 10 मुणा 10 मुणा 10 स्थीव अगर रेयसे नहीं फेक्टर कर लो कर वहां इसको भी दस अब देखेंगे गड़ा वाला भाग तो सभी को पता है बहुत आसान होता है सबी लो कर ले तो जितने नीचे जीरों है नहीं जीरो भरतागा उतने ही ऊपर कर जो होता दो जलोव जाता यानि की इक रउ यह बार यह वना दो डिव्ह को चुछ समझे के कि नहीं है अएसा ही इससका देखिए यह सवारी संख्या करें देखिए यह है है अंडर रूद लगा लिए घाद जीरो दश्मलों एक एक दो तीन चार यह ना तो थीन चार दो क्या घरोके सबसे बाक्य उसके आगे जितने अंक हैं लिजै करे यह चछीव लेधे लगाई एक दो थीन चार पांच छे पांच भाई दश्मलों के बाद यह 0 है इनका महात होता है सब्हें को पता है यह नहीं मैंने बताया है बहुत बाकले कि यह दसमुलों के बाद अगर यह ऐसे पांच के बाद कोई जीरों हों और यह कहीं तक भी बढ़ा सकते हैं अब उपर का घंग कीजिये नीचे नीचे का घंग कीजिए भए फ्रैक्तर कीजिए गन मून निका लिए 27 अब इनका ये दसमलों हटे गया तो इनका कोई आगे जीरों कोई महात्य ने अब 27 के फेक्टर कर लो तीन तीन नाओ तीन 27 देखो जो छोटे मुट्टे हो आसानी से जवान पर रख्टे होने चाहिए ठीक है अब देखे नीचे फेक्टर करोगे भाई एक आईदाईश आईकर हजाद दर्जा लाख दसलाख है ठीक है इसका फेक्टर कैसे करोगे तो देखे एक तो तरीका बता रहें घन में घन में भाई अगर मान लिजें 10 लिखा है 10 की घा 3 है तो 10 को हम कितनी बार लिखेंगे तीन बार और यानि तीन बार लिखने के मतलब 0 कितने लगेंगे तिन लगेंगे ठीक अगर हम सौ है तीन है तो कितनी बाल लिखेंगे ठीक और तीन बाल लिखने के मतलब चेख जो है तीन भागूँ है बाट लिए जो 60 है तो 2 2 4 4 26 यानि 2 2 4 2 6 0 मतलब 2 1 में हो जाएगे 2 1 में हो जाएगे 2 1 तीन बार लिखना है ना तो यानि 100 100 100 गुणा 100 ऐसे लिख सकते हो ठीक है अगर ऐसे आपको कर ले तो ऐसे लिखिए नहीं तो इसके फेक्टर कीजिए क्या कीजिए फेक्टर कीजिए तर चलिए देखें एक दो तीन चार पांच छे चलिए देखिए कर पाओगे वह कीजिए होगा क्यों नहीं दो पंचे दस एक दो तीन चार पांच जीरो एक दो तीन चार पांच फिर दो से दो दुनी चार बचे दो पंचे दस पर एक दो तीन चार जीरो एक दो तीन चार फिर दो से दो एक कम दो दो दुनी चार दो पंचे दस एक दो तीन एक दो तीन फिर दो से दो नहीं दो चंग 12 दो दुनी 4 दो पंचे 10 00 फिर दो से दो तियां छे ठेक दो एकम दो दो दुनी 4 दो पंचे 10 00 फिर दो से पंचे कम पंच पंच फचांप पंचे 15 25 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 अगर उससे दिक्कत हो रही हो पाई जैसे माले जे एक क्या अगे 90 है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो 9 का मतलब है उसको 3 भागों व्याट ने कि घंड में 3 का जोड़ा बनता है तो 3 तीन नौ यानि 3 3 3 0 होंगे एक के साथ समझें यहनी 3 3 0 जब एक के साथ रखोगे तो 1,000 एक मुणा 1000 घुना एक तो पार है दो एक दो तीन चार पांच छे वार और एक दो तीन चार 5 छे वार और यह दो तीन चार पांच 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, जोड़ा बना यह, इसका जोड़ा बनी गया, ये बनी गया, इसका बनी गया, इसका बनी गया, ये बनी गया, बाहर कहो संक्या, 3 बटा, इससे एक संक्या बाहर, 2, इससे संक्या बाहर, 2, इससे एक बाहर आ गया, इससे एक बाहर आ गया, यानि कितना तीन बटा दो दूज चार पंचे बीस पंचे सो वही चीज़ देखो आगे जो बता रहते यह सब यह जितने भी जीरों उनको इतने में डिवाइट कर लो कि वो तीन तीन बाद लिख जाएं अब नीचे क्या है दो जीरों है इनको गाप करना है वह क्या करना है उनको घंड उसका वर मुल निकालना तो जीतने जीरों है उतने उपर जो है आंक बाद लगा लेंगे नीचे कितने जीरों है दो तो उपर जो होगा दो अंक के बाद लगे अगर अंक नहीं है तो जीरों क्या करेंगे बढ़ा लेंगे तो देखें दो जीरों इनको अटाईए दो आंक क यहीं हमारा क्या हो जागा आंसा है पिश्चाप्ट लगालों के सभी लोग कोई किसी को दिक्कत कोई परसानी कोई दिक्कत नहीं ठीक है जीरु आले जो होगा घणमूले सभी को पता है उसमें दिख लेंगा करो जीरू गिनने के बाद में हिर इसको 3 से डिवाइट करते हैं कितनी बात रूं दो जाये काषा घों पूं टो जीरू एक हैं और फिरी बार जाएगा सोवा जाएंगा हमारा अगे तो जैसे भी कर बाना इसको करना वह अगर को दिक्का तो बताना चाहए से एक्टर कर लेना या सव अला जो जीरो वाले हैं जो सीधे रख सकते हो वेकर ने तो दुसरे के सभी पार्ट लगाएं एक हो में है कि दूसरे के जितने भी पार्ट है एक से पांग तक वह सब लगाए और उपर लगा के संग करो ठीक तेंक्यू